हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे हिंदी व्याकरण से समास, समास किसे कहते हैं, समास के भेद, परिभाषा और उदाहरण। होप कि आपका ये समास जो टॉपिक है वो क्लियर हो पाए, इसके लिए आप पूरा वीडियो जरूर देखें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। समास, समास किसे कहते हैं? परिभाषा, दो या दो से अधिक पदों के मेल से बने पद को समास कहते हैं। इसकी निम्नलिखित विशेषताएं हैं। पहला, समास में कई पदों का मेल होता है। दूसरा, कई पद मिलकर एक पद बन जाते हैं। तीसरा, इन कई पदों के बीच का विभक्ति चिन्ह लुप्त हो जाता है। अगला है, पदों में कभी पहला और कभी अंतिम पद प्रधान होता है, कभी सभी पद प्रधान होते हैं। पांचवा, कभी कोई अन्य पद भी प्रधान होता है। एक उदाहरण इस प्रकार है, राजपुरुष, इसमें दो पद हैं, राज और पुरुष। दोनों पद मिलकर एक हो गए हैं। दोनों पदों के बीच का विभक्ति चिन्ह का लुप्त है। इसमें दूसरा पद पुरुष प्रधान है, अतः यह तत्पुरुष समास है। अब हम लोग जानेंगे समास के भेद। समास के मुख्य रूप से छह भेद होते हैं। पहला तत्पुरुष, दूसरा कर्मधारय, तीसरा बहुव्रीहि, चौथा द्वंद्व, पांचवा द्विगु और छठा अव्ययी भाव। पहला तत्पुरुष समास, इसमें पहला पद प्रायः संज्ञा या विशेषण होता है और दूसरा पद संज्ञा होता है। दूसरा पद प्रधान होता है। पहले पद में कर्ता को छोड़ शेष सभी कारक पद आते हैं, किंतु समाप्त होने पर उनके विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है। जैसे स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, यानी कि इसमें भी को विभक्ति आया है तो ये हो जाएगा कर्म तत्पुरुष, कर्ता ने कर्म को। अगला है सिर तोड़, सिर को तोड़ने वाला, तो ये भी हो जाएगा कर्म तत्पुरुष। चीरी मार, चीरियों को मारने वाला, ये भी हो जाएगा कर्म तत्पुरुष। करण तत्पुरुष आइए देखते हैं। पद दलित, पद से दलित, यानी कि इसमें से विभक्ति है तो ये हो जाएगा कर्ता ने कर्म को करण से, तो ये हो जाएगा करण तत्पुरुष। यहाँ पे आ, पद दलित, पद से दलित, ये भी से इसमें है तो ये भी हो जाएगा आपका करण तत्पुरुष। और रस भरा, रस से भरा, ये भी हो जाएगा करण तत्पुरुष। मद माता, मद से माता। गौ में देख सकते हैं संप्रदान तत्पुरुष, जैसे कि रसोई घर, रसोई के लिए घर, के लिए जो है वो संप्रदान तत्पुरुष का विभक्ति है। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति। पुत्र शोक, पुत्र के लिए शोक। विभक्ति सहित शब्द पद कहलाता है।
स्नान घर, स्नान के लिए घर। घ में देख सकते हैं अपादान तत्पुरुष, नेत्रहीन, नेत्र से हीन, राज्य भ्रष्ट, राज्य से भ्रष्ट, धनहीन, धन से हीन। आगे देख सकते हैं संबंध तत्पुरुष, अन्नदान, अन्न का दान, श्रमदान, श्रम का दान, राजभवन, राजा का भवन, राजपुत्र, राजा का पुत्र। चौ में देख सकते हैं अधिकरण तत्पुरुष, पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम, दानवीर, दान में वीर, नरोत्तम, नरों में उत्तम, ध्यान मग्न, ध्यान में मग्न। तो यहाँ पे इस तरह से आपका जो है उदाहरण के साथ ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा, होप की। अगला भेद है दूसरा कर्मधारय समास। कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय कहते हैं। कर्ता अर्थात प्रथम विभक्ति के पूर्व और उत्तर पद विशेषण विशेष रूप में ही हो सकते हैं, अतः यह विशेषण विशेष पदों का समास है। जैसे नवयुवक, नव है जो युवक, पीताम्बर, पीत है जो अंबर, परमेश्वर, परम है जो ईश्वर, नीलकमल, नील है जो कमल, महात्मा, महान है जो आत्मा, का पुरुष, कुत्सित है जो पुरुष। तो वीडियो अगर पसंद आए तो please like share and channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तीसरा भेद है बहुव्रीहि समास। इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, इसका समस्त पद किसी अन्य पद का विशेषण होता है, अर्थात इस समस्त पद से किसी अन्य का बोध होता है। जैसे चंद्रशेखर, चंद्र है सिर पर जिसके, महादेव। चतुरानन, चार हैं आनंद जिसके, ब्रह्मा। वीणा पानी, वीणा है पानी में जिसके, सरस्वती। नीलकंठ, नील है कंठ जिसका, शिवजी। दशानन, दस है आनंद जिसके, रावण। तो ये सारे हो गए बहुव्रीहि समास। इस तरह से आप आ, समझ सकते हैं बहुव्रीहि समास को। अगला भेद है द्वंद्व समास। इसके सभी पद प्रधान होते हैं और योजक अव्यय का लोप हो जाता है। द्वंद्व मतलब लड़ाई झगड़े होते हैं, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। जैसे हाथ पांव, माता पिता, पिता पुत्र, दाल रोटी, पाप पुण्य, भाई बहन, घर द्वार। द्वंद्व समास हमेशा जोड़े में दिखाई देते हैं, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। पांचवा भेद है द्विगु समास। यह तत्पुरुष के कर्मधारय भेद का ही समास है। तत्पुरुष का पूर्व पद विशेषण होता है, जबकि इसका पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है। तत्पुरुष के नाते इसका उत्तर पद प्रधान होता है और दोनों ही पद कर्ता अर्थात प्रथम विभक्ति के होते हैं। जैसे त्रिलोकी, पंचवटी, इसमें देख सकते हैं आप संख्या पहले आ रहा है।
दोपहर, चौराहा, छद्दाम, सतसई, छमाही, दुअन्नी, तिमाही। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। पहले संख्या आ रहा है तो वो द्विगु समास है। अगला भेद है छठा अव्ययी भाव समास। इसमें पहला पद अव्यय होता है, इसका समस्त पद क्रिया विशेषण अव्यय होता है, जैसे प्रतिदिन, प्रतिमास, यथासंभव, आजन्म, बेकाम, यथाशक्ति। अव्यय वो होता है जिसका व्यय ना हो, जो हर स्थिति में अपने मूल रूप में बना रहता है। तो इस तरह से आप समास, समास के भेद को याद रख सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much for watching.